नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Share Market में। मैं हूं आपका दोस्त नवी और यहां पर बात करेंगे integra essentia के बारे में। आज तकरीबन पाँच परसेंट की गिरावट हमें स्टॉक में दिखाई दी, पाँच रुपये पचहत्तर पैसे के अराउंड ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। पिछले पाँच दिनों में दस परसेंट की गिरावट, पिछले एक मंथ में बीस परसेंट की गिरावट, छः मंथ में बारह परसेंट के नेगेटिव रिटर्न, एक साल में तैंतीस परसेंट तक स्टॉक नीचे आ चुका है और मैक्स चार्ट देखें तो ग्रीन में है। काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस हैं, तो मैं यहाँ पर ज़्यादा फंडामेंटल की बात नहीं करूँगा, हम टेक्निकल चार्ट्स पे देखने की कोशिश करेंगे। अगर स्टॉक यहाँ से नीचे जाता है तो बाउंस बैक कितने लेवल पे कर सकता है। अगर बात करें रेवेन्यू की तो वो सेवनटीन परसेंट इंक्रीज़ हुआ है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। नेट इनकम कंपनी की टू फोर्टी एट परसेंट है, डिल्यूटेड ई पी एस टू सिक्सटीन परसेंट है, नेट प्रॉफिट मार्जिन कंपनी का वन नाइन्टी सेवन परसेंट है और ऑपरेटिंग इनकम देखें तो वो फोर परसेंट इंक्रीज़ हुई है। तो ये सभी चीज़ें कंपनी की बहुत ज़बरदस्त तरीके से इंक्रीज़ हुई हैं। तो अब सीधे चलते हैं इनके टेक्निकल चार्ट्स पे। तो यहाँ पर हम आ चुके हैं integra essentia के टेक्निकल चार्ट्स के ऊपर। देखिए, जब भी हम किसी पेनी स्टॉक्स की बात करते हैं तो बहुत रेयरली होता है कि वो कोई पैटर्न फॉर्म करें, क्योंकि ऐसे स्टॉक्स को मैनिपुलेट करना काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है। मान लीजिए कि सौ करोड़ की कोई कंपनी है तो उसमें से सेवेंटी फाइव परसेंट की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, तो आपको मात्र पच्चीस परसेंट की होल्डिंग को चेंज करना है, जो कि तकरीबन पच्चीस करोड़ के आसपास है। तो अगर आपके पास बहुत सारा पैसा है, आप बड़े इन्वेस्टर्स हैं, तो आप आराम से ऐसे स्टॉक्स को मैनिपुलेट करके अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक पैटर्न हमें नज़र आ रहा है जो कि कभी-कभी ब्रेक भी होता नज़र आया। जैसे कि यहाँ पर अगर हम देखें तो पैटर्न यहाँ पर ब्रेक नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पर ब्रेक हुआ, काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ पर ट्रैप भी हुए, लेकिन उसके बाद अगेन एक बाउंस बैक हमें स्टॉक में दिखाई दिया। बाकी ये स्टॉक को एक पैटर्न को फॉलो कर रहा है। और अगर हम थोड़ा सा जूम आउट करें तो एक और चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग है कि यहाँ पर भी आज वॉल्यूम ज़बरदस्त था, तो मेजोरिटी में चांसेस थे कि यहाँ से बाउंस बैक की उम्मीद थी। स्टॉक ने जो अपनी बिल्कुल डाउनफॉल पे लो दिखाया, जो कि तकरीबन पाँच रुपये पचहत्तर पैसे के पास है, और यहाँ से बाउंस बैक की उम्मीद काफ़ी ज़्यादा है। पर्सनली मैं यहाँ पर अगर होता तो मैं बाइंग करने के बारे में सोच सकता हूँ या फिर एवरेज करने के बारे में सोच सकता हूँ। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है, जो भी पेनी स्टॉक्स होते हैं यहाँ पर ट्रेडिंग कम होती है और lower circuit upper circuit easily लग जाता है। तो ऐसे में अगर आपका यहाँ पर पैसा फंस गया, जब ब्लॉक हो गया, तो वो लंबे टाइम तक ब्लॉक रह सकता है। तो हम एक गलती नहीं करेंगे कि बड़ा अमाउंट तो बिल्कुल नहीं फंसाएंगे, हल्का फुल्का अमाउंट ऐसे स्टॉक्स में फंसाया जा सकता है क्योंकि चीज़ें कंपनी के फेवर में है। अब यहाँ से बाउंस बैक की उम्मीद काफ़ी ज़्यादा है, तो आपको बिल्कुल भी अगर होल्ड किया हुआ है तो घबराना नहीं है, होल्ड करके चलिए, एक अच्छा बाउंस बैक आपको दिखाई देगा। फिर भी अगर इस शेयर को लेके अगर आपकी किसी भी तरह से कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट कर सकते हैं, हमारी कोशिश होगी कि आपको एक अच्छी एडवाइस दें। अब मैं यहाँ पर बाइंग की एडवाइस इसलिए भी दे रहा हूँ क्योंकि अगर हम यहाँ पर वॉल्यूम पर नज़र डालें तो वॉल्यूम बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, तो यहाँ से मेजोरिटी में चांसेस हैं कि लोग इंटरेस्ट दिखा रहे हैं और बाइंग कर सकते हैं। क्वार्टर टू के रिजल्ट के बाद स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा स्पॉटलाइट आ चुकी है, लोग इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट में रख के देख रहे हैं, ये चीज़ हमें वॉल्यूम से ही नज़र आ रही है। तो अगर आपके पास है तो होल्ड करके चलिए, बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, बहुत बड़ा जंप कभी भी ये स्टॉक आपको दिखा सकता है। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही, कोई क्वेरी है तो कमेंट कीजिए।